शिव और अन्य देवता रिशियों के साथ बारात लेकर हिमाले के कुछ दूर स्थित हो गए थे। जाने आगे शिव ववाग किस प्रकार से संपन्न हुआ इस अध्याय में। आप सभी से अनुरोथ है कि यदि आप इन वीडियोस को लाइक, शेर या सब्सक्राइब नहीं भी कर सकतें तो इन्हें पूरा अवर्ष्य सुनें। ब्रह्मा जी बूले, तदनंतर भर्वान शम्भूने नंदी आदी सब गणों को बुलाकर आपने साथ उन्हें वहाँ चलने की आग्या दी। शिव जी बूले, तुम लोग कुछ गणों को यहीं रोक कर महोच्रब करते हुए मेरे साथ हेमालचल पूरी को चलो। ब्रह्मा जी बूले, शिव जी की आग्या पाकर सभी गणेश्वर अपनी अपनी तोली लेकर प्रसंता पूर्वक चलने लगे। मैं कुछ अंच में उनका वर्णन करता हूँ। शंक करने नामक गणेश्वर अपनी एक करोड गणों सहित शिव जी के साथ हेमाले पूरी को चलने के लिए उद्वत हुए। कैक राक्ष नामक गणराज 10 करोड गणों के साथ महाल उत्सप से चला इसी प्रकार विक्रित नामक गणराज भी 8 करोड गणों के साथ चला गण्नायक विशाक 4 करोड गणौ के साथ तथा गण्षेश्ट पारिजाद 9 करोड गणौ के साथ चले, शिमान सर्वान्तक तथा विक्रितानल N 60 करोड गण लेकर चले, तुदुभ नामक गण्नायक 8 करोड गणौ के साथ चला, हे मुने कपाल नामक गणेश्वर 5 करोड गणों के साथ और वीर संदारक 6 करोड गणों के साथ लेकर चले कंदुक तथ कुंडक 1 करोड गणों के साथ और गणेश्वर विष्टंभ 8 करोड गणों के साथ चले हे मुने सत्तम पेपल नामक गणेश्वर एक सहस्तर कोटी गणों के साथ और इतने ही गणों के साथ वीर गणेश्वर सनादक प्रसंता पूर्वक चले गणेश्वर आवेशन आठ करोड गणों के साथ तथा गणाधीश, महाकेश, सहस्तर कोटी गणों के साथ चले हे मुने इसी प्रकार कुंड और परवत तक 12 करोड गणों को तथा वीर चंद्रतापन 8 करोड गणों को साथ लेकर चले काल, कालक, महाकाल तथा अगनिक नामक गणनायक 100-100 करोड गणों के साथ लेकर चले इसी प्रकार अगने मुख, आदित्य मूर्धा तथा घना वह, एक एक करोड गणों को साथ लेकर चले, सन्नाह, कुमुत, अमोग और कोकिल नामक गणराज, सो सो करोड गण लेकर चले, गणा ध्यक्र, सुमंत्र, करोडूं करोडूं गणों को लेकर तथा, काक पातोदर एव संतानक 60 करोड गणों को लेकर चले, महाबल 9 करोड और मधुपिंग, कौकिल, नील तथा पून भद्र 90 करोड गणों के साथ चले, चतुर वकत्र 7 करोड, करण 20 करोड तथा गणेश्वर 90 करोड गणों के साथ चले, इसी तरह हे नारत, यज वाक्ष, शत्मन्यूं एवं मे ये सभी गणेश्वर 90 करोड गणों के साथ प्रिथक प्रिथक चले, गर्णाय काश्टा गुन्षट, विरुपाक्ष, सुकेशु, सनातन और व्रिशब, 64 करोड गणों के साथ चले, हे मुने, ताल केतु, शनमुख, चंचुमुख, सनातन, संबर्तक, चैत्र, लकुलीश, स्वयम प्रभु, लोकांतक, दीपतात्मा, दैत्यांतक, देव, भिगी रिटी, श्रिमान, देवदेव प्रिये, अश्नी, भानुकादी, 64,000 गणों के साथ बड़े उच्छा से शिर्जी के विवाह के लिए उनके साथ चले, प्रमतकन सहस्त्रों, भूद गणों के साथ त तथा 3 करोड रोमज प्रेत गणों को साथ लेकर चले, इसी प्रकार नंदी आदी गणेश्वर भी 120 करोड गणों से युक्त होकर शंकर के उच्छब में चले, ये शंकर का विवाह महुच्छब है, ऐसा जानकर क्षेत्रपाल, भैरफ करोड करोड गणों के साथ पेती पू उच्छब में बहां गये, इन सभी कणेश्वरू के हजारों हाथ थे, तथा वे सिर्पर जटाम कोड धारन किये हुए थे, वे मस्तक पर चंदर रेखाम धारन किये हुए थे, नीले कंठे से युक्त थे, तथा तीन नेत्रों बाले थे, वे सब आभूशन के रूप में इंदर के समान अनिमादी गुनों से अलंकृत, कोटी सूरे के समान देदिप पिमार, वे सभी गणेश्वर, शोभा से समन्वित थे, हे मुनी, इन में कुछ पृत्वी पर, कुछ पाताल में चलने वाले, तथा कोई आकाश कामी, तथा कोई सब्त स्वर्ग में विचरने व इस प्रकार, इन देवताओं तथा गणों से युक्त भागवान सदाशिव ने अपना विवा करने के लिए हे माले के नगर को प्रस्थान किया, हे मुनीश्वर, जिस समय सर्विश्वर शिवजी, देवताओं, एवं गणों के साथ विवा के लिए चले, उस समय का व्रतान चुनिये, शत्रों को भै देने वाली चंडी रुद्र की भगिनी बनकर उत्सब मनाती हुई बड़े प्रेम के साथ वहां आई, वे चंडी प्रेत के आसन पर सवार थी, सर्पका अभूशन पहने हुई थी, और सिर्पर महादय दिप्यमान, जलपून, कलर्श धारन किये हे मुने, बहां विक्रत वेश्थारन किये हुए अनेक प्रकार के करोणों दिप्य भूद्गण शोबित हो रहे थे, उन भूद्गणों को साथ लेकर भयान अक्मोखवाली और पत्रवकारणी वे चंडी कुदुहल करती हुई प्रसंता पूर्वक वहां गये, उस चंडी इने रुत्र में अनन्य प्रिती करने वाले 11,000 करोड रुत्र गणों को अपने पीछे कर लिया, उस समय दमरू के शब्द भेरियों की गड़गड़ा हाड और शंखों के नाच से तीनों लोग गूज रहे थे, इसी प्रकार दुदुमभी के निर्खोर से बहत बड़ा कोल लाहल हुआ जो जगत में मंगल करने वाला तथा अमंगल का विनाशक था, मुने बारात में गणों की पीछे होकर सभी देवता, सिद्धगन तथा लोगपाल अतिनत उत्गंठा के साथ चलने लगे, हे मुने बारात के मध्यभाग में बहुत बड़ी छत्र से शोभित चल रहे थे, उनके अगल भगल पार्षद घेर हुए थे, तथा उनके दोनों और चवर डोलाय जा रहे थे, विग्रहधारी, वेदों, शास्त्रों, पुराणों, आगमों तथा सनकादी महसित्थियों, प्रजापतियों, पुत्रों और परिवार के साथ मैं भी शिर्जी क सेवा में तत्पर हो मार्ग में शोभा संपन्न होकर चल रहा था, एरावत हाथी पर आरूर, देवराज इंद्र, अनेक प्रकार के आभुशनों से विभूशित होकर सेना के मध्य में चलते हुए शोभा पा रहे थे, उस समय विभात देखने की उतकंडा से बहुत से रिश नारत, हाँ हा, हुँ हु, आदि श्रेष्ट गंधर्व एवं किन्नरगंड, हर्शित होकर बाजा बजाते हुए चले, संपूर्ण जगत की माताएं, देवगन्या, काईत्री, सावित्री, लक्ष्मी, अन्य देवस्त्रियां ये सब, तथा अन्य देवपत्नियां और जगन कहा है, उस पर सवार होकर धर्म वत्सल, भागवान शिवजी, संपूर्ण देवगनों, तथा रिश्यों से सेवित हो, मार्ग में चलते हुए अत्यंत सुशोवित हो रहे थे, इन सभी देवगनों, मर्शियों, तथा गनों के साथ अलंकृत हुए शिवजी, पार्वती से विभाग करने के लिए हिमाचल के घर जाते हुए मार्ग में अत्यंत सुशोवित हो रहे थे, हे नारत, इस प्रकार मैंने शिवजी के वर्यात्रा प्रस्थान का आप से वर्णन किया है, अब हिमाले की नगर में जो शिवजी चरित्र हुआ, उस व्रुतांत को सुनी, ब्र हे नारत, भगवान श्रीहरी के प्रेमपूर्ण प्रेर्णा से सर्वे शुश्युप को पड़ाम कर आप बारात से आगे हे माले के नगर को चले, हे मुने, बहां जाकर आपने विश्व कर्मा द्वारा, रचित, लज्ज्या की मुद्रा सी युपत, अपनी कृत्रिम, मूर हो गए, ततप शात आपने सुर्ण कल्शों से एवं केले के खंबों से अत्यमत मंडित, रत्न चरित हे माले के मंडप में प्रवेश किया, वे मंडप अती अथफुत, नानप्रकार के चित्रों से अलंकृत, तथा हजारों खंबों से युकत था, उसमें बनी हुई वेदी आप आश्यरे में पढ़ गए, हे मुने, हे नारत, उस विसमे के कारण आपका ग्यान इवन बुद्धी नश्ट हो गई, पुने आपने हिमाले से पूछा, हे हिमाले, कैसे में विश्णु आदि सभी देवता, मरशी सित, इवन गंधर्वर यहां पहुँच गए हैं, हे पर प्रमाजी बोले, हे मुने, विसमे चित हुए आपके इस प्रकार के वचन को सुनकर परवत, हे माले आपसे तथी युक्त वचन कहने लगे, हे मबात बोले, हे नारत, हे महाप्राग, अभी पारवती के विभा के लिए अपने गणों तथा बारातियों को लेकर शिवजी न स्मरण कीजे, आप मुझ पर गृपा कर भोजन तथा विश्राम करके मैनाकादी परवतों के साथ शंकर के समीप जाईए, हे महाप्रते, जिनके चरण कमल की अर्चना, देवता तथा असुर भी किया करते हैं, उन शिवजी प्राथनकर आप इन परवतों को साथ लेकर अच्छी तरह संपन कर, भोजन करके महामनस्वी आप हिमाले के पुत्रों सहित, बड़ी प्रसंता से शीगर शिवजी के समीप गए, वहाँ आपने देवताउं से घेरे हुए महादेव जी को देखा, आपने तथा उन परवतों ने भक्ती से उन कान्तिमान शिवजी को प् देवताओं एवं रुद्रा नुचरों ने विस्मित होकर आप से पूछा, देवता बोली, हे नारत, हे महाप्राग, आप तो आश्यरे से चकित दिखाई पड़ते हैं, हे माले ने आपका सतकार किया या नहीं, हम लोगों को यह विस्तार पूर्वक बताईए, ये महाबली मैनाक, सह, तथा मेरू आदी, परवत, अनेक अलंकार धारण कर यहां किस उद्देश्य से आए हैं, हे नारत, आप यह भी बताईए कि परवतराज हे माले का विचार शिवजी को कन्या देने का है या नहीं, हे तात, इस समय हे माले के यहां क्या हो रहा है, यह सब विस्तार से कही, हे सुब्रत, हम देवताओं का मन अनेक प्रकार के संदे से ग्रसत हो रहा है, इसलिए हम लोग आप से पूछ रहे हैं, आप हमारा संदे ही दूर करें, ब्रह्मा जी बोले, हे मुने, उन विश्णु आदी देवताओं का बचन सुनकर विश्यकर्मा की माया से विस्म को एक आद में बुला कर कहने लगी, ना रची बूले, विश्यकर्मा ने हमाले के घट जैसी कारिगरी की है, उसे देखते ही सभी देवगण मोहित हो जाएंगे, वे हमाले तो, उस कारिगरी के कौसल से सारे देवताओं को प्रेम पूर्वक, युक्ति से मोहित करना चाहते हैं, हिर्षर जी बती, आपने पूर्वकाल में विश्यकर्मा को भुलावे में डाल दिया था, क्या उसे आप भूल गए हैं? इसलिए आज आपको जीतने की इच्छा से हमाले के घर में विराजवान है, उन्होंने मेरा ऐसा चित्र बनाया है कि उसे देखकर मैं तो मुहित हो गया हूँ, इसी प्रकार उन्होंने विश्यकर्मा, इंद्र आधी देवताओं की चित्र का भी निर्मार किया है, हे देवेश, आधिक कहने से क्या लाब, उन्हों विश्यकर्मा ने सभी देवगणों का चित्र इतनी कुशल्ता से बनाया है कि वह ये थार्थ, करने के लिए सभी देवताओं की यह माया मयी चित्र रचना की है, जिससे देवताओं को मुह उत्पन हो जाए, ब्रह्मा जी बोले, इस प्रकार नारत के वचन को सुनकर भाय से व्याकुल शरीर वाले देवेंद्र ने विश्णू की ओर देखकर शीकृता से कहा, कर दे, ब्रह्मा जी बोले, उनका एवचन सुनकर देवादी देव जनार्दन उन्हें समझाते हुए कहने लगे, हे शकी बते, आपके बैरी निवात, कवचादी, दानवगणों ने महाविद्या के बल से पूरु समय में भी आपको मुहित किया था, हे बासब, इसी प्रका करने की इच्छा करते हैं, ये सभी मूर्ख हैं और पराक्रम नहीं जानते, अतर आप इनसे भाइभीत ना हो, हे देविंद्र, इसमें कोई भी संदे नहीं है, कि भग्तवचल, भगवान सदाशिप, हम सभी का मंगल करेंगे, ब्रह्मा जी बोले, इस प्रकार व्याकुल को देखकर विश्णू ने उन्हें समझाया, तब लौक की गती का आश्याय लेने वाले भगवान शिप उनसे कहने लगे, इश्वर बोले, हे हरे, हे सुर्पते, आप लोग आपस में क्या विचार विमर्ष कर रहे हैं, ब्रह्मा जी बोले, उन दोनों से इस प्रकार कहकर, हे मुने, पुनहा उन्होंने आपसे कहा, हे नारत, महाशेल ने क्या कहा है, आप ये थार्त रूप से सारा प्रतांत कही, आप उसे गुप्त ना रखें, आप शीकृता से बताईए, कि शेल राज की कन्या देने की इच्छा है, अथवा नहीं, हे तात, आपने वहाँ जाकर क्या देखा और क्या किया, ये सारा प्रतांत प्रेम पूर्वक कही, ब्रह्मा जी बोले, हे मुने, जब शिप जी ने आपसे यह कहा, तब तिव्वे दृष्टी वाले आपने मंडप में जो कुछ देखा था, वैसर एकांत में इस प्रकार कहा, नारत जी बोले, हे देव द बचन सुने, इस विवा में किसी प्रकार के विग्ण दिखाए नहीं पड़ते, और ना तो किसी प्रकार का भाय है, शैलरा निश्यत रूप से आपको ही अपनी कन्या देना चाहते हैं, ये परवत इसी निमित आपको लेने की इच्छा से यहां आए है, इसमें संदेह नही है, हे सरवग्य परंतु एक बात है, कि कोतुहर वर्ष वहां सभी देवताओं को मोहित करने के लिए एक अध्भुत मायरजी गई है, इसके अतिरिक्त वहां और किसी प्रकार के विग्ण की संभावना नहीं है, हे विभो, महा माया करने वाले विश्यकर्मा ने हिमाले की आ आशर में पढ़ गया, ब्रह्मा जी बोले, नारत का वचन सुनकर लोकाचार करने वाले प्रभुर्शिव जी विष्णु आदी देवताओं से हस्ते हुए कहने लगे, हे विष्णु, यदि परवत हे माले मुझे अपनी कन्या देंगे, तो आप ये थार्थ रूप से बता निया शास्त्र के जानकार पंडितों ने कहा है कि जिसकी सी उपाय से अपने साध्य को प्राप्त करना चाहिए, अतह आप सभी विष्णु आदी देवकण इस कारे सिद्धी की इच्छा से शीग्रही चले ब्रह्मा जी बोले, देवताओं से इस प्रकार कहने वाले जीतेंद्रिय भगवांत सदाशिप को काम देव ने साधारन मनुष्य के समान अपने वश में कर लिया उसके बाद शिवजी की आगया से विष्णु आदी देवता इवं रिशिगन, फ्रांत तथा मोहित करने वाले हिमाले ग्रह की ओर गये हिमोने उन देवताओं ने आप नारत को तथा उन परवतों को आगे कर आश्चरी चकित हो हिमाले के अपूर एवं परम, अत्पुत, मंदिर की ओर प्रस्थान किया इस प्रकार हर्ष में भरे हुए पिष्णु आदी देवताओं तथा प्रसंता से युक्त अपने गणों के साथ विष्ण जी आनन्दित होकर हिमाले के नगर के समी पागए ब्रह्मा जी बूले देवसेना को देखकर हिमबान विस्मित हो गए और मैं धन्य हूँ ऐसा सोचते हुए वे उनके सामने गए देवता भी हिमाले की विष्ण सेना को देखकर आश्यरे चकेत हो गए इस प्रकार देवताओं तथा परवतों को परम आनन्द प्राप्थ हुआ हे मुने उस समय देवताओं तथा परवतों की विष्ण सेना मिलकर पूर्व तथा परश्यम सागर के समान सुशोवित हुई वे देवताओं तथा परवत परस पर मिलकर बड़ी प्रचंता से अपनी को कृत-कृत्ते मानने लगे इसके बाद हे माले ने इश्वर को सामने देखकर उन्हें प्रणाम किया और सभी परवतों तथा ब्राह्मनों ने भी सधाशिव को प्रणाम किया हे माले ने व्रिशव परसवार प्रसंद मुख वाले नाना अलंकारों से शोभित अपने दिव्वे शरीर की शोभा से दिघंतरू को प्रकाशित करने वाले अत्यनत सुक्षम तथा नवीन रेश्मी बस्र से शोभित विग्रह वाले सिर्पर रतनों से जटित मुखुट धारन की हुए हस्ते हुए शुब्रकांती वाले अलंकारों से सुशोभित अंग वाले अंगों की अत्वत प्रभावाले दिव्वे कांती से संपन हाथो में चवर धारन की देवताओं द्वारा सेवित बाई और अच्यूत दाहिनी और ब्रह्मा प्रिष्ट भाग में इंद्र और पीछे तथा पाश भाग में देवता संचार का कल्यान करने वाले अपनी इच्छा से शरीर धारन करने वाले ब्रह्मसो रूप सर्विश्वर वर प्रदान करने वाले निर्गुन तथा सगुन रूप वाले भागतों के अधीन रहने वाले क्रिपा करने वाले प्रकृती तथा पुरुष से भी परे और सचिदा प्रभू के दक्षिन भाग में गरोर परसवार तथा नान प्रकार के आभूशनों से सुच्चित अच्चुच श्रीहरी को देखा। प्रभू के साथ नारत प्रभू के साथ जाते हुए सभी मुनी देवता आदी एवं देवगंड परंप्रसन हो हिमाले के नगर की प्रशंचा करने लगे। प्रभू के बनाए गए अपने शिखर पर देवता आदी को ठेरा कर स्वें वहां चले गए जहां बेदी बनी थी। उसे चोकोर तता तोर्णों से विश्यशूप से सुच्चित कराकर स्नाम दानादी क्रिया कर उन्होंने विधी पूर्वक वहां का निरिक्षन किया। तत नंतर परवत राज हेमाले ने विश्यश्यवादी संपूर्ण वर्ग से युक्त शिख के समीब अपने पुत्रों को भेजा। वे परवत राज परम प्रसन्हों अपने बंधुगणों के साथ महान उत्सपूर्वक वर्ग का यतुचित आचार कर दन चाहती थे। तब उन परवत पुत्रों ने बहां जाकर अपने वर्गों के साहित विराजमान उन शिख को प्रणाम करके शैलिश्यवार की व्यप प्रार्थना सुनाई। तद पर शात बेप परवत पुत्र उनकी आग्या से अपने घर चले गए और प्रसन्हों कर शैलराथ से बोले कि अब सब आ रहे हैं। हे मुने इस पर शिख जी सहित विश्णु आदी समस्तर देवता गिरिराज की वे प्रार्थना सुनकर परमप्रसन और अत्यंत आहलादित हो गए। उसके बाद सभी देवता, मुनिकन और अन्य लोग उत्तम विश्पूर्शा धारन करके प्रभु के साथ परवत राज के घर गए। उस सबसर पर मैना ने शिवजी को देखना चाहा और हे मुनि प्रभु को देखने के लिए उन्होंने आप मुनिश्रेष्ट को बोलाया। तब हे मुनि आप प्रभु से प्रिरित होकर शिवजी के हिदे की बाद पूर्ण करने की इच्छा से युक्त मन से वहां गए। हे मुनि आपको प्रणाम करके विस्मित मनबाली मैना भगवान शंकर के मदविनाशक रूप को देखने की इच्छा से आप से कहने लगी। विवहा अभी पूर्ण नहीं हुआ था। अभी केवल बारात हिमाले के द्वार पर थी और मंडप में आने की प्रतिक्षा की जा रही थी। मैना के शिव के दर्शन करने के अनुग्रह का क्या हुआ। उससे सब ठीक हुआ। यह बातें कुछ और उलच गई। जानते हैं अगले अध्याय में। आप सभी को कोटी-कोटी साधुवाद आपने इन वीडियोस को इतना प्रेम दिया। नमस्कार, मैं आभा शर्मा जावास। यदि आपको मेरा ये प्रत्न सराहनी लगा हूँ, तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोच्साहित करें।